महरास्ट सरकार ने बड़ा फैसला लिया है 22 दिसंबर से पांच जनवरी तक राज्य के नगर निगम वाले इलाकों में नाइट कर्फ्यू लगाया जाएगा इस दोरान रात में 11 बजे से सूबे 6 बजे तक बगैर किसी जरूरी काम के लोग घरों से बाहर नहीं निकल सकेंगे कर्फ्यू का कारण करोना के केसों में निरंतर बडोतरी होना बताया जा रहा है आपको बता दे कि राजे सरकार ने यूरोपियन देशों से आने वाले लोगों के लिए भी नई गाइडलाइन जारी की है ऐसे पैसेंजर जो महरास्ट जाने के बाद 14 दिन तक अनिवार्य रूप से इंस्टिटूशनल क्वारंटाइन में रहना होगा केंद्रिय स्वास्ते मंतरी हर्श वर्दन ने कहा है कि ब्रिटेन में मिले करोना वाइरस के नए स्ट्रेन को लेकर घबराने की जरूरत नहीं है सरकार इसके बारे में अलट है ब्रिटेन में करोना वाइरस का नया स्ट्रेन मिला है जिसे बहुत संक्रामक बताया जा रहा है कई देशों ने ब्रिटेन जाने वाली फ्लाइट्स पहले ही बंद कर दी है वाइरस का नया रूप पहले से 70% ज़्यादा खतरनाक हो सकता है वाइरस में लगातार म्यूटेशन होता जा रहा है यानि इसके गुन बदलते रहते हैं म्यूटेशन होने से ज़्यादा तर वेरियंट खुद ही खत्म हो जाते हैं लेकिन कभी-कभी यह पहले से कई गुना और ज्यादा मजबूत खतरनाक हो जाता है यह प्रोसेस इतनी तेजी से होती है कि विज्यानी के एक रूप को समझ भी नहीं पाते हैं और दूसरा नया रूप सामने आ जाता है विज्यानी को कानुमान है कि करोना वाइरस को जो नया रूप भिजेन में मिला है वह पहले 70% जाता खतरनाक हो सकता है बताते चले कि महराज सरकार ने करोना के निरंतर बढ़ते केसों को लेकर यह कदम उठाया है आद धने आद रूप जाता है झाल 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 झाल